नमस्कार फ्रेंड, आज के इस वीडियो के माध्यम से एक और नया नोटिफिकेशन के बारे में जानकारी देंगे। फ्रेंड बता दूं कि राज्य स्वास्थ्य समिति बिहार की तरफ से ANM 8853 कैंडिडेटों का रिजल्ट हो चुका है और इन सारे कैंडिडेटों में जो कैंडिडेट काउंसलिंग कराएंगे उनके लिए इंपॉर्टेंट नोटिफिकेशन बता दूं। और आप लोग बार बार कमेंट भी पूछ रहे थे कि सर सर्टिफिकेट को आधार से Link kiase करेंगे, तो सारे कैंडिडेट अब आधार से Link कराना बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी है। इसके लिए Link जल्दी कराना होगा और इसके लिए एक ऑफिशियल नोटिफिकेशन भी जारी कर दिया गया है। तो वीडियो को पूरे देखिएगा, ऑफिशियल नोटिफिकेशन क्या कह रहा है। साथ ही फ्रेंड आप लोगों को कैसे कैसे आधार से Link कराना होगा सारा प्रोसेस हम आपको बताएंगे, तो वीडियो पर बने रहें। फ्रेंड हम आ चुके हैं बिहार नर्स रजिस्ट्रेशन काउंसिल के ऑफिशियल वेबसाइट पर, यानी कि BNRC के ऑफिशियल वेबसाइट पर आ चुके हैं। फ्रेंड यहाँ पर अगर आप लोग आइएगा तो ये नीचे आइएगा तो एक नोटिफिकेशन आप लोग को जारी किया गया वो दिखने को मिलेगा। यहाँ पर देख सकते हो ये नोटिफिकेशन 10 मार्च 2022 के डेट में जारी किया गया है। Admission on NRTS member and student NRTS admission notice, यानी कि आधार से Link कराने का नोटिस यही है। तो आप लोग फ्रेंड यहाँ से अपना आधार का Link कराने का जो नोटिफिकेशन दिया गया है वो डाउनलोड कर लीजिएगा। डाउनलोड करके हम आपको दिखा देते हैं। तो फ्रेंड हम ये नोटिफिकेशन डाउनलोड कर लिए। अगर आपको डाउनलोड करने में किसी प्रकार की दिक्कतें हो रही है तो टेलीग्राम ग्रुप का Link आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। टेलीग्राम ग्रुप से ज्वाइन हो जाइए, जहां पर आपको सभी प्रकार की डाउट वहां से क्लियर कर सकते हो और आपको सारा नोटिफिकेशन पीडीएफ के रूप में मिलता रहेगा। फ्रेंड बता दूं कि ये नोटिफिकेशन बिहार परिचारिका निबंधन परिषद पटना के ऑफिशियल वेबसाइट पर डाला हुआ है। 10 मार्च 2022 को डेट में अपडेट किया गया है। यह अधिसूचना है। अधिसूचना इसमें यह है, हम इंपॉर्टेंट पॉइंट बता देते हैं कि जितने भी कैंडिडेट है नर्स का कोर्स कंप्लीट कर लिए हैं उसे पंजीकरण कराना होगा NRTS सिस्टम, यानी कि नर्स ट्रैकिंग सिस्टम में आप लोग को ये पंजीकरण कराना है, यानी कि आधार से Link कराना है। इसके लिए भारत सरकार ही एक पोर्टल खोल दिया है जिसे आयुष्मान भारत डिजिटल मिशन के तहत चल रही है ये कार्य। तो फ्रेंड जितने भी प्रशिक्षित नर्स है NRTS को अपना नामांकन कराने का निर्देश दिया जाता है, तो सारे कैंडिडेट को अपना यहाँ पर करा लेना है। फ्रेंड बता दूँ कि इसके लिए जो आपको NRTS में कराना होगा, NRTS का ये Link है, इस Link पर जाकर के खुद से अब आधार Link करा सकते हो जो भी कैंडिडेट यहाँ पर ANM पास आउट किए हो। साथ ही फ्रेंड हम आपको बता दूं कि जब आधार से Link कराने लगेगा तो आपको ये सारा डॉक्यूमेंट लगेगा, प्रमाण पत्र लगेगा ANM का, यानी कि सर्टिफिकेट, फोटो फोटो लगेगा, आधार प्रमाणीकरण के लिए आधार से Link हुआ है इसका ये चीज़ आपको लगेगा, मोबाइल नंबर लगेगा, सारा चीज़ आपको अपलोड करना पड़ेगा। तो फ्रेंड ये नोटिफिकेशन है कि आप लोग जो भी कैंडिडेट NRTS में अभी तक नहीं अपडेट हुए हैं तो NRTS में अपडेट हो जाइए और आधार से Link करवा लीजिए। तो फ्रेंड अब आप लोग समझ गए होंगे कि ये नोटिफिकेशन जारी कर दिया गया। अब हम बात करते हैं कि NRTS में कैसे अपडेट करेंगे और आधार से Link kiase करेंगे। तो फ्रेंड हम इसके लिए स्पेशल वीडियो आप लोग को जस्ट 2-3 घंटा के बाद अपडेट कर देंगे कि आधार से Link kiase करेंगे अपने ANM Certificate को। तो आप लोग वेट करिएगा और चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, जिससे कि अब आपको जानकारी मिल जाएगा। Thank you.